वो बिस्मिल्लाह खान बनारस के हनुमान मंदिर पर शहनाई बजाता है, क्या हम उनकी संतान से पूछे तुम कितने भारतीय हो? कि हमला चाहे कैसा हो, हाथ हमारा नहीं उठेगा, हिंसा का रास्ता हमको अख्तियार नहीं करना है। हम राजा राम को मानते हैं, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं। जब उनके यहाँ विभीषण शरण लेने आया था तो उन्होंने अपने दरबार में कहा कि शरणागत जे तज ही निज अनहित अनुमाना, कि जो व्यक्ति शरण लेने आने वाले व्यक्ति पे संदेह करता है और अपने हित को देखता है वो पाप का भागीदार है। मैं तीस साल से उसको कवर करता रहा हूँ। मैं पहला पत्रकार रहा हूँ जो उनके मुद्दे को कवर किया है। मैं उनकी तकलीफ को समझता हूँ।
देश भर में नागरिकता संशोधन कानून को लेकर एक आवाज़ उठी पड़ी है।
उसमें
कुछ लोग विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं तो कुछ लोग समर्थन में। आखिर इस कानून में है क्या कि लोग विरोध कर रहे हैं, कुछ प्रदर्शन कर रहे हैं? हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार नारायण बारेठ जी मौजूद हैं। बारेठ साहब, कानून में ऐसा है क्या कि लोग विरोध भी कर रहे हैं और समर्थन भी कर रहे हैं?
देखिए, पहले जो नागरिकता कानून है वो, और उसके साथ साथ ये कहा गया कि नेशनल जो रजिस्टर सिटीजनशिप का, उसमें आपको दस्तावेज देने पड़ेंगे। उसको लेके ज़्यादा शक गहरा गया है और समाज के एक हिस्से को लगता है कि इस कानून में उनको टारगेट किया गया, लक्ष्य किया गया है। उस संदेह को दूर करने की बजाय वो और उसकी जो गहरा गहनता है वो बढ़ती चली गई है। इसीलिए समाज का एक वर्ग सड़कों पे और इस देश के बहुत सारे लोग उनके पक्ष में बोल रहे हैं, क्योंकि भारत की खूबी ये है कि जिसके साथ तकलीफ़ हो वो एक जाति, एक धर्म, एक आस्था नहीं बोलती, उसके साथ और लोग भी बोलते हैं, जो हमें एक सामूहिकता का भाव देती है। इस कानून के बनने से समाज के एक हिस्से को लगता है कि जानबूझ के उनको इस तरह से प्रस्तुत किया गया है जैसे उस देश में अवांछित हो। हम ये भूल जाते हैं कि जो बिस्मिल्लाह खान बनारस के हनुमान मंदिर पर शहनाई बजाता है, क्या हम उनकी संतान से पूछे तुम कितने भारतीय हो? जो महाभारत के बेहतरीन डायलॉग लिखता है राही मासूम रजा, क्या हम उसकी औलाद से पूछें कि तुम कितने भारतीय हो? या रसखान जिसने श्री कृष्ण की स्तुति में बहुत सारे गीत लिखे हों, नगमे लिखे हों, अपनी आस्था नज़र की हो, क्या हम उनकी संतति को ये कहेंगे तुम हमारे जितने भारतीय हो नहीं हो? या, या कैप्टन अब्बास अली जिसको सुभाष चंद्र बोस का साथ देने पे फांसी की सज़ा हो गई थी, क्या उनके पुत्र को हम ये पूछें कि तुम हम हम हमसे कम भारतीय हो, ज़्यादा भारतीय हो? तो इसलिए ये शक है। हम एक सामूहिक देश हैं और हम वो देश हैं जिसने कभी संसार के किसी भी सताए हुए व्यक्ति के लिए अपने दरवाजे बंद नहीं रखे। हम राजा राम को मानते हैं, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं। जब उनके यहाँ विभीषण शरण लेने आया था तो उन्होंने अपने दरबार में कहा कि शरणागत जे तज ही निज अनहित अनुमाना, कि जो व्यक्ति शरण लेने आने वाले व्यक्ति पे संदेह करता है और अपने हित को देखता है वो पाप का भागीदार है। और वो अकेले उदाहरण नहीं है, इतिहास हमारा इस तरह के उदाहरण से भरा हुआ है, जब हिंदुस्तान ने अपने सब कुछ न्यौछावर करने की तमन्ना रखते हुए एक शरणागत को, अभ्यागत को जगह दी है। न केवल प्राचीन काल में, आधुनिक काल में भी, जैसे राजा हमीर था, उसने मोहम्मद शाह को अपने यहाँ पनाह दी और सब कुछ दाव पे लगा दिया और उसका नुकसान या खामियाजा भुगता। 1942 में जब पोलैंड के यहूदी उनसे जर्मन हिटलर की सेना द्वारा सताए हुए जगह जगह शरण के लिए भटक रहे थे, तो उनका जहाज़ जब गुजरात के तट पे पहुंचता है तो वहाँ के राजा दिग्विजय सिंह जडेजा ने उनको अपने यहाँ शरण दी। 700 लोगों को 7 साल तक भारत में रहे हैं, वो हमारा एहसान मानते हैं। ये हिंदुस्तान का परचम है, हिंदुस्तान की पताका है, जिसकी ख्याति संसार भर में होती है।
बारेठ साहब, आप भी उसी पश्चिमी राजस्थान से आते हैं। पश्चिमी राजस्थान में अधिकांश जो पाकिस्तानी यहाँ शादी में आते हैं, विशेष करके हिंदू जो वहाँ के हैं, वो अपने आप को वहाँ प्रताड़ित बताते हैं, तो उनको इस कानून से फ़ायदा होगा कि नुकसान होगा?
उनको फ़ायदा होगा। मैं 30 साल से उसको कवर करता रहा हूँ। मैं पहला पत्रकार रहा हूँ जो उनके मुद्दे को कवर किया है। मैं उनकी तकलीफ़ को समझता हूँ। उसमें नब्बे फीसद वो लोग हैं जो समाज के कमज़ोर वर्ग से आते हैं। उसमें कोई एससी है या कोई एसटी है, कोई भील है, कोई मेघवाल है, कोई कोली, इस तरह के लोग वो आते हैं। उनको हम पहले भी नागरिकता देते रहे हैं। इसके कानून के आने से थोड़ी उनको सुरक्षा और बढ़ जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं कि हमने उनको इनकार किया हो। पहली बार बीजेपी सरकार के दौरान नौ भील परिवार के लोगों को जबरन पाकिस्तान भेजा गया। वो गिड़गिड़ाते रहे, वो याचना करते रहे, वो हाईकोर्ट तक गए, लेकिन इसके बावजूद उनको रेल में चढ़ा दिया गया। जब सरकार ने उनकी सुध नहीं ली तो हाईकोर्ट का दिल पसीजा, हाईकोर्ट ने सो मोटो उस पर एक्शन लिया है। न केवल उन नौ को भेजा, बल्कि तीन साल में नौ सौ अड़सठ लोगों को उस दौरान पाकिस्तान वापस भेज दिया गया। उनके साथ क्या गुजरी होगी वही जानते होंगे। हम एक अलग मुल्क है, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसको संसार भर में धिक्कारा जाता है। हम उसकी नकल नहीं कर सकते, वो हमारी नकल करेगा, हम ऐसा मानते हैं। और जहाँ तक घुसपैठियों को बाहर भेजने की बात है तो यूपीए सरकार के दौरान 2005 से लेकर 2013 तक अस्सी हज़ार बांग्लादेशियों को वापस भेजा गया, लेकिन पिछले चार साल में 1800 लोगों को वापस भेजा गया है। ये संसद में, राज्यसभा में एक सवाल के उत्तर में बताया गया है। तो आपका मकसद क्या है? क्या चीज़ को उलझाना या सुलझाना?
तो ये बात तो हो गई इस कानून की। एक और बात की युवा जो राजनीति करना चाहते हैं उनकी शुरुआत की पहली पीढ़ी होती है विश्वविद्यालय या कॉलेज। इस पूरे जो प्रकरण, ये जो आंदोलन चल रहे हैं, इसकी सीढ़ियाँ जो शुरू हो रही है वो उन्हीं कॉलेजों से हो रही है। कितना उचित मानते हैं ऐसा आप? क्या ठीक है ऐसे कॉलेजों में ऐसा प्रदर्शन?
हिंदुस्तान के जो परिसर हैं, जो कॉलेज हैं, उसने हमेशा समाज का मार्गदर्शन किया है। जयप्रकाश जी का आंदोलन था, हम उसमें भागीदार थे। जेपी मूवमेंट के दौरान देश के सभी विश्वविद्यालय, कॉलेजों से लड़के लड़कियां बाहर निकलते थे, व्यवस्था के खिलाफ आवाज़ उठाते थे। और उस समय एक जयप्रकाश नारायण जैसा एक नेता था जो हमारी युवा पीढ़ी को एक संदेश देता था कि हमला चाहे कैसा हो, हाथ हमारा नहीं उठेगा, हिंसा का रास्ता हमको अख्तियार नहीं करना है। जब समाज में राजनीति जड़ हो जाए, जब समाज के आगेवान लोग सोने लगे, तो हमारी युवा पीढ़ी, हमारी तरुणाई आ, आती है जो समाज को निर्देशित करती है, उसका नेतृत्व करती है। राजनीतिक पार्टियों के अपने स्वार्थ हो सकते हैं, किसी धर्माचार्य के अपने मफाद हो सकते हैं, लेकिन वो तरुणाई जिसके जिसके खून में परिवर्तन या अन्याय को न सहन करने का जज्बा होता है, वो सड़कों पे आके अपनी बात कहती है, तो उससे हमारी सियासत को सबक लेना चाहिए, एक पाठ पढ़ना चाहिए, इसीलिए लोग आ रहे हैं।
लेकिन पाठ हिंसा को अपना करना पड़ा है।
हिंसा हमेशा आपको कमज़ोर करेगी। अगर आप सड़क पे खून बहाते हो तो वो खून मानवता का खून होता है, वो इंसानियत का खून होता है। खून तो खून होता है, उसमें कोई हिंदू मुसलमान सिख ईसाई नहीं होता है। तो वो कोई अच्छा दृष्टांत या अच्छी नज़ीर नहीं है कि लोग हिंसा का रास्ता अख्तियार करें। जब आप हिंसा का रास्ता अख्तियार करते हो तो ये माना जाता है कि आपके पास तर्क नहीं है, आपके पास कोई दम नहीं है। हमारे जो बानी रहे हैं, हमारे देश के निर्माता रहे हैं महात्मा गांधी, उन्होंने जब अंग्रेज़ से लोहा लिया था तो उन्होंने अहिंसा को हाथ में रखा था, उन्होंने लाठियां खाई थी, कितनी यातनाएं सहन की थी। इसीलिए हमारी आज़ादी आज मजबूत है कि हमने वायलेंस के ज़रिए इसको हासिल नहीं किया है। जिन जिन मुल्कों ने हमारे बराबर आज़ादी हासिल की थी और उन्होंने रक्तपात किया था, उनकी आज़ादी सलामत नहीं रही है। हमारी आज़ादी इसीलिए मजबूत है कि हमने कभी खून खच्चर या ऐसे रास्ते अख्तियार नहीं किए जिसमें हिंसा का पुट हो। इसीलिए मैं मानता हूँ कि हिंदुस्तान के पास शस्त्र और शास्त्र दोनों रहे हैं। जब आवश्यकता पड़ी है हमने शास्त्र पहले रखे हैं, हमने शस्त्र को बाद में इस्तेमाल किया है। इसीलिए दुनिया कहती है कि बात है कि हस्ती हमारी मिटती नहीं है। बहुत सारी सभ्यताएं मिट गई, लेकिन हिंदुस्तान संसार की महफिल में अब भी सर ऊंचा करे हुए खड़ा है।
ये थे वरिष्ठ पत्रकार narayan bareth, और जो बहुत नज़दीक से इन्होंने पाक विस्थापितों को कवर किया है, पश्चिमी सरहद से आप आने वाले हैं और किस तरीके से जो प्रदेश में और देश में चल रहा है उस पर एक ही कहना है कि हिंसा ना अपनाकर अहिंसा के रास्ते पर उस कानून में जो बदलाव वो लोग चाह रहे हैं उसमें पहल दोनों प्रमुख दलों को करनी चाहिए ताकि कुछ निर्णय निकल सके। नमस्कार।